मिर्ची बॉलिवुद बॉलिवुद की देशी गर्ल प्रियंका चोपडा और अमेरिकी सिंगर निक जोन्स के अफेर्स की खबरें काफी सुर्खियों में है लेकिन प्रियंका और उनके रियूमर बॉइफ्रिंड निक के साथ इंडिया में सर्प्राइज विजट और उनके साथ डिनर डेट पर हाथों में हाथ थामे नजर आने के बाद इस खबर को और हवा मिल गई है इतना ही नहीं निक जोन्स ने भारत आने के बाद न केवल प्रियंका के दोस्तों के साथ पार्टी की बलकि प्रियंका की मा से भी मुलाकात की है जिसके बाद से ये कयास लगाए जा रहे थे कि देशी गर्ड ने ऐसा इसलिए किया ताकि वो अपनी मम्मी की परमिशन ले सकें और निक के साथ अपने रिष्टे को एक नए पायदान पर ले जा सकें लेकिन निक से मिलने के बाद अब देशी गर्ड की मा ने उनके बारे में अपनी राय मीडिया को बता दी है जी हाँ मीडिया को प्रियंका की मा ने बताया हम सभी बस एक डिनर देट के लिए बाहर गए थे और निक भी वहाँ मौजोग थे पार्टी में लगवग 10 लोग थे इसलिए मुझे निक के साथ बात करने का ज्यादा मौकर नहीं मिल पाया मैं भी उस पार्टी में निक से पहली बार मिली थी ऐसे में मुझे लगता है कि एक मुलाकात के बाद किसी के बारे में राय बनाना ना इंसाफी होगा तो सुना आपने मधु चोपडा की इस बात से तो ऐसा ही लग रहा है कि इन दिनों दोनों के बीच ज़रूर कुछ पक रहा है लगता है निक को उनका दिल जीतने के लिए अभी थोड़ी सी मशकत और करनी होगी वेल अब हम तो यही चाहेंगे कि अगली मुलाकात में प्रयांका की मा इनके रिष्टे को मंजूरी दे आपको इनकी जोड़ी कैसी लगती है हमें कमेंट करके सरूर बताएं और बॉलेवर्ट से जोड़ी खबरों के लिए देखते रहे हमारा चैनल झाल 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 झाल